Hello dear students, Doubtnut की Biology की क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम अंजलि है, मैं आपको Biology सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ। ये जो क्लास है बेसिकली class 10th के अमेजिंग स्टूडेंट्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन है। इस क्लास में हम ये चीज़ें जानेंगे कि हम अपने एग्जाम की तैयारी को कैसे और स्ट्रांग बनाएं। जैसा कि हमें पता है हमारे Board के एग्जाम की डेट शीट आ चुकी है और हमें इस समय पे क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। यानी कुछ ऐसा चाहिए हमें जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हो और वो हमारे लिए हेल्पफुल भी हो। एक और भी बात है, जो क्वेश्चंस होते हैं हमारे Board में आते हैं, जो हमारे एग्जाम में आते हैं, वो पिछले वर्ष के ही कुछ क्वेश्चंस में से हो जाते हैं, मिल जाते हैं। यानी पिछले वर्षों के जो क्वेश्चंस होते हैं वो हमारे एग्जाम में भी चांसेस है कि ज़्यादा से ज़्यादा आ सकते हैं। इसी वजह से हर कोई आपको यही कहता है कि पुराने साल के जो पेपर हैं उनको आप अच्छे से सॉल्व कर लो, जितने ज़्यादा पेपर सॉल्व करोगे आपके मार्क्स उतने अच्छे आएंगे। ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि पुराने साल के जो क्वेश्चंस होते हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि सेम वैसे ही क्वेश्चन हमारे एग्जाम में हमको मिल जाते हैं। तो जितना ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस उतने अच्छे मार्क्स। यहाँ पर एक क्वेश्चन मैं लेकर आई हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि ये पिछले साल आए हुए पेपर में से है। क्वेश्चन हमारा पहला यहाँ पर है कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है और ये किसका पाचन करता है। फटाफट से इसके सोल्यूशन को देख लेते हैं। लार की अगर आप बात करोगे तो इसमें एंजाइम पाया जाता है एमाइलेज। लार में जो एंजाइम है वो क्या है? एमाइलेज एंजाइम है। एमाइलेज एंजाइम को एक और नाम से जानते हो जिसे आप बोलते हो टाइलिन, ठीक है। तो टाइलिन एंजाइम भी अगर आपको लिखना होगा तो गलत नहीं होगा। अब ये जो एंजाइम है जो हमारी लार में पाया जा रहा है ये किसका पाचन करता है? तो ये एंजाइम जो है ये किसका पाचन करता है? कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। अब हम अपने भोजन में कार्बोहाइड्रेट तो खा ही रहे हैं, इस कार्बोहाइड्रेट के जटिल अणुओं का ये सरल अणुओं में क्या करता है? विघटन कर देता है, पाचन करता है। ये हमारा शॉर्ट क्वेश्चन, शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन में हम यहाँ पर इतने सोल्यूशन लिखेंगे तो सही होगा। आप सिर्फ ये दो लाइन में आप क्या कर सकते हो, अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। तो आपको यहाँ पर क्या लिखना है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में एमाइलेज एंजाइम पाया जाता है जो कि कार्बोहाइड्रेट के जटिल अणुओं को सरल अणुओं में तोड़ने का काम करता है। इतने सोल्यूशन में दो मार्क्स पूरे आपको मिल जाएंगे। अब ये जो सोल्यूशन हमने यहाँ पर दिया हुआ है और ये जो क्वेश्चन हमने यहाँ से उठाया हुआ है ये पिछले साल आए हुए क्वेश्चन है। अब आप सोच रहे होंगे ये क्वेश्चन मुझे मिला कहाँ से, ऐसे कैसे मिल गया हमें पिछले साल के पेपर का क्वेश्चन। तो सामने आपके है एक बुक, इस बुक में आपको तीन साल के क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस मिल जाएंगे और यहाँ आपको ये बुक बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाली है आपके अच्छे स्कोर के लिए। तो बुक हमारी जो है वो ओसवाल गुरुकुल की है और यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि उत्तर प्रदेश बोर्ड परीक्षाओं के विगत वर्षों के प्रश्न पत्र हैं इसमें, और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये हल सहित प्रश्न पत्र हैं, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला हो, हो सकता है ये और बेनिफिशियल भी है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो तीन साल के जो क्वेश्चंस हैं उनके सलूशन यहाँ पर दिए हुए हैं इस पूरे बुक में। इस बुक में आपको Biology ही नहीं, आपको क्या-क्या हिंदी, इंग्लिश, विज्ञान, गणित और सामाजिक विज्ञान के भी क्या मिल जाएंगे, सॉल्यूशंस मिल जाएंगे और पिछले साल के पेपर का हल सहित वर्णन भी मिल जाएगा। यानी आपको इस बुक में ये पता चल जाएगा पढ़ने से कि आप क्वेश्चन को कैसे लिखोगे, कितने वर्ड में लिखोगे और कैसे कैसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो बुक की जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डालूंगी उससे आप इस बुक को परचेस कर सकते हो। तो एक क्वेश्चन तो हमने यहाँ पर क्लियर कर लिया है अपना Biology का, दूसरा क्वेश्चन भी फटाफट से क्लियर कर लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा है, स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है? स्वपोषी पोषण यानी ऐसा पोषण जिसमें जीव अपना भोजन क्या करते हैं, खुद बनाते हैं। स्वपोषी पोषण की अगर हम बात करेंगे तो जीवों के लिए जरूरी है कार्बन डाइऑक्साइड और जरूरी है क्या चीज, जल जरूरी है। और हमें पता है कि ये हरे पादपों में होता है, यानी कि इनके पास क्या होता है, हरे रंग का वर्णक, पर्णहरिम जरूरी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर है प्रकाश संश्लेषण प्रोसेस के लिए, जो कि है सूर्य का प्रकाश। यानी इस क्वेश्चन के लिए अगर हमें सही जवाब लिखना होगा तो वो क्वेश्चन के लिए होगा स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है, हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, जल, पर्णहरिम और सूर्य का प्रकाश। तो हमारा ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया। ये भी क्वेश्चन हमारा जैव प्रक्रम वाले चैप्टर का था, क्योंकि उस क्वेश्चन, अ, उसी चैप्टर से हमारे मोस्टली क्वेश्चंस बनते हैं, सबसे ज्यादा वेटेज उसी चैप्टर का होता है। तो हमने उस चैप्टर से दो क्वेश्चंस उठाए थे। इस बुक में भी सेम वही सारे क्या दिए हुए हैं, क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो इस बुक को खरीदिए, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए और अपने अच्छे मार्क की तरफ एक और स्टेप बढ़ाइए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस एक बुक, अ, इस बुक को परचेस करने का लिंक दिया हुआ है, तो उसको आप फटाफट से क्लिक कीजिए और इस बुक को खरीदिए और इनसे अपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। Thank you so much.